हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आज हम आपको कैंसर से रिलेटेड कुछ ऐसी जानकारी देने वाले हैं जिसको जानना आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों कैंसर ऐसी बीमारी है जब तक हमें पता चलता है तब तक पेशेंट तीसरे या चौथे स्टेज में पहुंच जाता है, तब तक दोस्तों उसे बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। क्यों ना दोस्तों हम ऐसी चीज़ों के बारे में जानकारी ले लें, उस कैंसर की कंडीशन में कोई आए ही ना। तो दोस्तों इस जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों आज हम आपको घर में हर रोज इस्तेमाल होने वाली कुछ ऐसी तीन चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी वजह से कैंसर जैसी खतरनाक बीमारियां होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। और जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि कैंसर एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है जिसका समय पर अगर इलाज न किया जाए तो पेशेंट की जान भी जा सकती है। दोस्तों आपको जान के हैरानी होगी कि पिछले 10 साल में किडनी, फेफड़े और लीवर की खराबी और साथ में कैंसर जैसी गंभीर बीमारियां फैलने के पीछे इंसान द्वारा बनाई गई केमिकल चीज़ें ही जिम्मेदार हैं। तो दोस्तों ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ है प्लास्टिक। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि डिस्पोजेबल प्लेट का इस्तेमाल भारत में शादी और त्यौहार के मौके पर काफ़ी किया जाता है। इनका चाय, कॉफ़ी और सॉफ्ट ड्रिंक का इस्तेमाल भी इसमें किया जाता है। इसमें मौजूद केमिकल गर्म दूध, चाय डालते समय पिघलने लगता है और ये केमिकल हमारे शरीर में घुलकर बहुत ही बीमार कर सकते हैं, जो आगे चल के कैंसर का भी रूप ले सकता है। दूसरी चीज़ है अगरबत्ती। दोस्तों क्या आप सोच सकते हैं कि जिस चीज़ का प्रयोग हम भगवान की पूजा करने में इस्तेमाल करते हैं, क्या वह कैंसर भी फैला सकता है? तो जी हाँ, आपको मैं बता दूं कि अगरबत्ती भी दोस्तों चेस्ट कैंसर जैसी बीमारियां फैलाने के कारण में आ सकता है। इससे निकलने वाले धुआं फेफड़े के कैंसर का कारण बनता है। आपको मैं बता दूं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसके बारे में जांच की है। अगरबत्ती के धुएं से होने वाली बहुत सारी बीमारियों का खुलासा किया है और उसी में से एक है कैंसर। तीसरी जो चीज़ है जो कि हम अपने घर में इस्तेमाल करते हैं वो है मच्छर मारने वाला केमिकल। आज के समय में दोस्तों मच्छर भगाने के लिए केमिकल का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, जो कि आपको हर घर में देखने के लिए मिल जाएगा। आपको मैं बता दूं कि मच्छर भगाने वाला केमिकल ये फेफड़े की टिश्यू को नष्ट करता है, जिसके वजह से कैंसर जैसी गंभीर बीमारियां होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। साथ ही दोस्तों ये केमिकल सांस के द्वारा खून में मिलकर हमारे फेफड़े में पहुंचने वाले ऑक्सीजन को भी रोक सकता है, जिसकी वजह से दोस्तों सांस लेना भी काफ़ी ज़्यादा कठिन होता है। ये आगे चल के दोस्तों कैंसर का भी कारण बनता है। तो दोस्तों ये तीन ऐसी चीज़ें थी जो कि हम अपने घर में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आए दिन दोस्तों इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल हम करना ही पड़ता है। लेकिन दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो आगे चल के हमें कैंसर का रूप दिखा सकती हैं। तो दोस्तों ये तीन चीज़ों का इस्तेमाल करने से पहले एक बार ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि ये चीज़ें आपके स्वास्थ्य पे कितना बुरा असर डालते हैं। आपका दोस्तों इस वीडियो के बारे में राय क्या है एक बार मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिएगा।